आप लोग सोचेंगे ये वीडियो की स्टार्टिंग खाते हुए क्यों स्टार्ट हो रही है, तो आज मेरा दिन ही स्टार्ट हुआ है। मैं जगी हूँ लिटरली, और मेरे को ना ये कचौरी और ये चने की सब्ज़ी पसंद है, तो मैंने खाया है और फिर मैं सो गई हूँ, क्योंकि मैं सुबह के चार बजे सोई थी, तो मेरे को नींद तो आ ही रही थी, बट मैं ये कचौरी मिस नहीं कर सकती थी, तो मैंने खाया है और फिर मैं सो गई हूँ। तो इसलिए ये वीडियो ना कचौरी से स्टार्ट हो रहा है, मतलब बेसिकली खाने से स्टार्ट हो रहा है। Hi everyone, how are you all. So मेरा नाम है ज्योति चौधरी और स्वागत है आपका और हमारे ब्यूटीफुल से चैनल Dreamyapa girl में। सो, अभी तीन बज रहे हैं दोपहर के और अभी मैं बारह बजे वैसे जगी थी। जगने के बाद वही फ्रेश हुई, नहाया धुला, खाया और उसके बाद अब मैं जा रही हूँ पढ़ने, बिकॉज़ आजकल मेरी थोड़ी रूटीन ख़राब हो गई है। मेरे को रात में नींद आती नहीं है और सुबह नींद खुलती नहीं है। और मैं आज इतनी नींद में थी कि मैं रूम की हालत दिखाती हूँ। काम वाली दीदी आई, मैंने रूम भी नहीं साफ़ करवाया कि आई वाज लाइक नहीं मुझे सोना है। So as you can see मेरे रूम की हालत, मैंने टेबल पे ऐसे ही सारे बर्तन, ये कपड़े। अच्छा, किन के रूम के एक, मेरे को लगता है हर हॉस्टल रूम में ऐसा एक चेयर होता है जिस पे सिर्फ कपड़े और ऐसी जो फालतू चीज़ें होती है ना वो पड़ी होती हैं। और आज मैंने रूम की भी साफ़ नहीं करवाई है, तो ये देखिए पूरे रूम भी गंदा है। और ये रहा कुछ इस तरह का शकल हमारे रूम का। और ये चेयर वाली बात तो आप लोग प्लीज़ बताना कमेंट सेक्शन में कि एक चेयर तो ऐसा होता है जिस पे हम सब कुछ भर देते हैं। सो चाय के बिना तो मेरी ज़िंदगी अधूरी है, तो मैंने चाय बना के ले आया है और फटाफट से चाय पी लेती हूँ। सो चलो चाय भी पी लिया, सब कुछ हो गया, अब स्टार्ट करते हैं अपनी पढ़ाई। एंड यस, आप लोगों से ना आज मुझको कुछ बात भी करनी है, तो वो लास्ट में वीडियो में करूँगी, जिसमें जिसको सुनना होगा वो उनको वो सुन लेना, जिनको नहीं सुनना होगा लीव इट, ठीक है। तो चलो अब मैं पढ़ाई स्टार्ट करती हूँ। और आज मैंने सोचा है मैं फ़िज़िक्स का करंट इलेक्ट्रिसिटी स्टार्ट करूँगी। वैसे मेरे पास नोट्स है, एल एन में भी मैंने बना रखा था, तो एल एन के भी नोट्स है और PW के भी नोट्स हैं। तो सिर्फ मैं सोच रही हूँ ना कि पहले क्वेश्चन करती हूँ, उसके बाद देखते हैं, क्योंकि क्वेश्चन तो गलत होंगे फिर मैं डीमोटिवेट होंगी, तो ये हमारा होता ही होता है।
अच्छा, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मुझे लगता है हम में से हर किसी का कोई ना कोई सपना ज़रूर होता है जिसे हकीकत में बदलने के लिए सुबह शाम दिन रात मेहनत करते हैं। और सोचिए कोई ऐसा मिल जाए जो हमारे सपनों की राहों को पहले से आसान बनाए, जो दे हमें आज़ादी हर मुश्किल को आसान करने की, नए सफ़र नए मंजिल की ओर बढ़ने की। दोस्तों, मैं बात कर रही हूँ एक ऐसे ही साथी की जो हमें हमेशा से देता आया है बच्चों को हैशटैग सपने दिखाने की आज़ादी। और इस आज़ादी के त्यौहार पर आप सभी के लिए PW लेकर आया है ढेरों उपहार। अभी इंडिपेंडेंस डे के मौके पर फिजिक्स वाला के सभी बैचेस पर भारी डिस्काउंट मिल रहा है, तो जल्दी करें, आज़ादी के खास ऑफर का लुत्फ़ उठाएं और अपने करियर बेहतर बनाएं। ऑफर सिर्फ ट्वेंटी अगस्त तक है, ठीक है। और अगर बैचेस की बात की जाए तो Yakeen 4.0 बैच आ गया है, जो कि पहली बार I guess आया है, और ये इंडिया के स्ट्रॉन्गेस्ट NEET ड्रॉपर बैच हो सकता है, जो अगर आप 250 भी स्कोर कर रहे हो तो आप 650 तक स्कोर कर सकते हो। और neet 2024 को क्लियर करना चाहते हो और डॉक्टर बनते हुए अपने आप को देखना चाहते हो तो please go and enrol in this batch, जिसका प्राइस है 3200। अगर Arjuna NEET 3.0 बैच की बात करें तो ये एलेवेंथ वालों के लिए है। अगर Lakshya NEET 3.0 बैच की बात करें तो ये ट्वेल्थ वालों के लिए है। अगर बात करें इस बैचेस में आपको क्या-क्या मिलेगा तो इंडिया के टॉप एडुकेटर्स जो आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, बोटनी, जूलॉजी में परफेक्ट होंगे। आपकी, अ, वीक में छः दिन क्लास होगी, three live lectures per day होंगे, डीपीपी मिलेगा, वीडियो सॉल्यूशंस मिलेगा, पीडीएफ में नोट्स मिलेंगे आपको PW के ऐप पे, और आपकी शेड्यूल टेस्ट होगी अकॉर्डिंग टू द प्लानर। तो ये सारी चीज़ें मिलेंगी। अगर क्लास एलेवेंथ वालों के लिए बात की जाए तो आपको जैसे अगर ज-, एक चैप्टर है, आप सोच रहे हो कि जस्ट सिर्फ मैं पॉकेट कोर्सेज ये भी है, आप रिवीजन करना चाहते हो तो आप फोर्टी नाइन रुपीज़ में आप इस तरह के चीज़ें ले सकते हो, जहां आपको हर चैप्टर के लिए मिलेंगे वन शॉट वीडियोज़ और practice sheet having fifty questions in quiz format and test series. अगर मैं बुक की बात करूँ तो ये सारे बैचेज में आपको ईच सेट ऑफ बुक मिलेंगे जो आप अलग से परचेज कर सकते हो, जिस बुक में आपको कॉन्सेप्ट एप्लीकेशंस क्वेश्चंस होंगे, शॉर्ट नोट्स होंगे, topic wise learning plus and multi concept MCQs होंगे, आपको असर्शन रीजन क्वेश्चंस होंगे जो कि आजकल बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, neet के दस साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होंगे, इलेबोरेटेड सॉल्यूशंस होंगे, तो ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी।
PW has other surprises for you all. So Independence Day sale is live at PW store, so please go and check it out. और मैंने सारे लिंक्स जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं। एंड यस, अगर आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो मैंने ये Coupon Code दे दिया है। अगर आप इस Coupon Code को अप्लाई करोगे तो आपको वन फिफ्टी रुपीज़ का इंस्टेंट डिस्काउंट भी मिल जाएगा। So please go and enrol और अपने सपने को पूरा कीजिए। एंड हाँ, PW देता है सपने देखने की आज़ादी। So happy Independence Day.
ओके, सो अब मैं यहाँ स्टार्ट कर रही हूँ करंट इलेक्ट्रिसिटी का क्वेश्चन बनाना। सो, सबसे पहले मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बनाया था, फिर ना एक्सरसाइज वन के क्वेश्चंस बनाए थे और फिर एक्सरसाइज टू के बनाए थे। यार एक्सरसाइज वन के क्वेश्चन तो सही लगभग बन जाते हैं, बट एक्सरसाइज टू में ना मुझे दिक्कत होती है। मुझे ऐसा लगता है ना कि मतलब कॉन्सेप्ट पता होते हुए भी पता नहीं मैं क्यों सिली मिस्टेक्स करती हूँ। मुझे लगता है कि ये फॉर्मूला क्यों नहीं लगा, ऐसी ऐसी चीज़ें, तो ये सारी चीज़ें होती रहती हैं। एंड यस, ऐसे ही कुछ चल रहा है आज का डे। और यस, मैंने बोला था कि मैं आप लोगों से कुछ चीज़ों पे बात करने वाली हूँ। सो चलो उस बारे में बात करते हैं। सो, आप लोग को पता होगा मैं यूट्यूब पे हूँ, पता क्या होगा, मैं हूँ तो हूँ। तो इसके रिगार्डिंग बात करनी है मुझे। मेरे को मैं मैं ना कोरोना के टाइम से बात करती हूँ कि कोरोना के टाइम पे ना मैंने सर्च किया था। मुझे उसी टाइम से ना एक चीज़ मेरे को हिट करती थी कि मेरे को एक इंडिपेंडेंट गर्ल बनना है, एक इंडिपेंडेंट वुमेन बनना है, गर्ल बनना, जो भी बोल लो, ठीक है। तो मेरे को इंडिपेंडेंट बनना था, मेरे को फाइनेंशियली मेरे को बहुत ज़्यादा नहीं कि मैं एकदम घर गाड़ी बंगला खरीद रही हूँ। जैसे उस टाइम हमारी एक्सपेंसेस क्या होते थे कि हमारे फ़ोन का रिचार्ज हो जाए, ठीक है। मैं एग्जैक्टली रियलिटी बता रही हूँ कि मेरे साथ क्या, I guess अभी इन चीज़ों को ना कुछ लोग रिलेट कर पा रहे होंगे कि यस, फ़ोन का रिचार्ज करने के लिए भी ऐसा लगता था कि पेरेंट्स से डेढ़ सौ रुपये, दो सौ रुपये जो भी होते हैं वो मांगने पड़ते थे। तो कोरोना में ना मैंने सर्च किया how to earn money online, ठीक है। तो मुझे यूट्यूब पे पता चला कि आप यूट्यूब पे वीडियोस बना के इस तरह से अर्न कर सकते हो, आप क्वेरा पे आंसर लिख के अर्न कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ें पता चली, ठीक है, कि ऐसे ऐसे आप चीज़ें अर्न कर सकते हो। तो मैंने कुछ चीज़ों में अप्लाई किया, लाइक मैंने क्वेरा पे अपने कुछ क्वेश्चंस आंसर जो भी जितने मेरे पास थे कि मैं इस चीज़ों का आंसर कर सकती हूँ वो करा। यूट्यूब पे मैंने वीडियोस बना बनाना स्टार्ट किया। और आपको नहीं पता होगा, मैंने ये NEET study vlog वाले कंटेंट से पहले तीन चार बार ट्राई कर चुकी थी मैं कि मैं कुछ अलग कंटेंट बनाती हूँ, लाइक बहुत सारी अलग अलग चीज़ें ट्राई की, बट वो सारी चीज़ें वर्क नहीं की बेसिकली। तो फिर मैंने सोचा कि मैं जिस चीज़ की पढ़ाई कर रही हूँ मैं उसी से रिलेटेड क्यों ना बनाऊँ, कि उससे रिलेटेड ही होगा तो मेरे लिए भी अच्छा होगा और क्या पता लोगों को पसंद आए। तो मैंने ये NEET study vlog से रिलेटेड कंटेंट बनाना स्टार्ट किया, ठीक है। ये हो गई मेरी बात। और रही बात, मैं मैंने ना कल क्या हुआ ना कि मैं क्वेरा पे मेरे को मैं आंसर करती हूँ कुछ कुछ चीज़ों का, मेरे को लगता है कि हाँ ये आंसर कर सकते हैं अपन, तो उसका तो मेरे पास एक क्वेरा आया और उसमें मेरा जिक्र हुआ था।
और किस तरह से जिक्र हुआ था वो भी बताती हूँ कि मैं वीडियोस में प्रमोशन क्यों करती हूँ। यार मैं यूट्यूब पे सीधी बात बताऊँ, 95% या 99% लोग दो ही तरह के यूट्यूब पे लोग हैं, या तो वो अर्न करने आए हैं यूट्यूब से, या फिर उनके में कुछ ऐसा गाने का या किसी भी तरह का स्किल है, उनके पास प्लेटफॉर्म नहीं है तो वो अपने उस प्लेट मतलब यूट्यूब को एक प्लेटफॉर्म की तरह यूज़ कर रहे हैं। तो मैं क्लियर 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 तीन बार बोल रही हूँ, मैं यूट्यूब पे इसलिए आई क्योंकि मेरे को अर्न करना था। तो इस चीज़ के रिगार्डिंग पता नहीं मैं अपनी बात रख पा रही हूँ या नहीं रख पा रही हूँ, आप लोगों तक मेरी बातें सब, मैं मैं जो बात कहना चाह रही हूँ वो आप लोग तक पहुँच पा रही है या नहीं, बट रियलिटी यही है कि यूट्यूब पे जितने भी NEET study vlog से रिलेटेड बहुत कंटेंट है, बहुत लोग अपनी अपनी वीडियोस बना रहे हैं और वो आप लोग उनसे दिल क्यों लगा लेते हो मुझे ये नहीं समझ में आता। वो ठीक है, आप उनका कंटेंट देखो, आपको अगर उनसे कुछ सही लगता है चीज़ें आप सीखो, नहीं लगता है लिव इट। तो इतना इस चीज़ का ना बहुत आजकल मैं देख रही हूँ यूट्यूब पे ना बहुत निगेटिविटी है, तू ऐसा नहीं कर रही है, तू ऐसा कर रही है। आप लोग सोचते हो कि अगर नीट से रिलेटेड कंटेंट बना रही है तो उसके कंटेंट में सिर्फ किताब कॉपी ही दिखनी चाहिए, तो ये कहाँ लिखा है? जो लाइफ में चीज़ें होंगी मैं जैसी हूँ वैसे ही दिखाऊंगी ना। आप लोग पता नहीं बहुत ही ज़्यादा निगेटिविटी हो गई है आजकल, पर ठीक है वो कुछ लोगों का ओपिनियन है। आई होप मैं अपनी थोड़ी बहुत जो बात रखना चाह रही थी वो मैं रख पाई होंगी एंड आप लोग मेरी बात को समझ पाए होंगे। सो, कुछ यही था आज का ज्ञान।
I hope मैं अपनी बात रख पाई होंगी और थोड़ा बहुत समझा पाई होंगी कि मैं एग्जैक्टली क्या कहना चाह रही थी। एंड यस, जो निगेटिविटी फैला रहे हैं वो तो फैलाएंगे एंड नो डाउट कुछ भी हो जाए, बट ठीक है मेरा यही ओपिनियन था। आप लोग उसमें अच्छा बोलो ख़राब बोलो वो आपकी है मर्जी है। सो, कुछ आज का वीडियो ऐसा रहा। आई होप आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। एंड यस, आप लोग अपना ओपिनियन रखो। मेरे को ये नहीं समझ में आती है कि कुछ लोग ना ओपिनियन देते देते ये गाली गलौज कहाँ से आ जाती है, तो कुछ ये चीज़ मेरे को बहुत ही गंदी लगती है। बट ठीक है, चलो बाय।